वेलकम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। हमारा जो चैप्टर चल रही हुआ है p-block के तत्व, इनके मैंने बहुत सारे वीडियो क्लियर कर रखे हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आज का जो टॉपिक है वो है नाइट्रोजन का अपसामान्य व्यवहार अर्थात असामान्य व्यवहार। तो इसमें क्वेश्चन कैसा है आपको बता देता हूँ कि नाइट्रोजन अपने समूह के अन्य तत्वों से भिन्नता प्रदर्शित करता है क्यों, या उसके गुणों में भिन्नता को समझाइए, है ना। यह क्वेश्चन आ सकता है कि नाइट्रोजन अपने समूह के अन्य तत्वों से असामान्य व्यवहार प्रदर्शित करता है, समझाइए क्यों। तो इसका आंसर आपको अच्छी तरह से आज मिल जाएगा। और एक चीज़ बताता हूँ कि नाइट्रोजन परिवार में कौन आता है। नाइट्रोजन आपका आता है नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक और बिस्मिथ, एंटीमनी, ये सब आता है। सॉरी, एंटीमनी पहले, उसके बाद बिस्मिथ, ठीक है। तो यहाँ हम लोग पढ़ेंगे कि नाइट्रोजन के असामान्य व्यवहार के कारण क्या है। ये अपसामान्य भी बोलते हैं इसको, असामान्य भी बोलते हैं, क्लियर है। अब यहाँ पर देखते हैं, नाइट्रोजन का पहला असामान्य का कारण था परमाणु का आकार का छोटा होना। मैं इसको समझा रहा हूँ, थोड़ा समझना आप लोग कि नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात है, मैं फास्फोरस के साथ तुलना कर रहा हूँ उसका, ठीक है। फास्फोरस और सल्फर, सॉरी नाइट्रोजन की तुलना कर रहा हूँ, ठीक है। नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात, सल्फर का पंद्रह, सॉरी फास्फोरस का पंद्रह, सल्फर बोल दिया था ना। अब यहाँ देखिए कि ये जो नाइट्रोजन है उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे, ठीक है, तो कितना निकलेगा, दो सात, फास्फोरस के निकालेंगे दो आठ पाँच। इसके पास कितने कक्षक होंगे, दो कक्षा, दो कोष होंगे, ठीक है। ये पहला कोष, ये दूसरा कोष, के कोष और ये एल कोष, दो कोष ना, ये नौवीं दसवीं में पढ़े होंगे, के कोष एल कोष बोलते हैं, ठीक है ना। के एल एम एन ऐसे कोष बनते जाता है, अलग कोष बनते हैं, ठीक है ना। तो क्या होता है कि इसके पहला कोष में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे, दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, एक और ये दो। दूसरे कोष में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे, पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। इसका देखेंगे तो पहले में दो, दूसरा में आठ और तीसरा में पाँच, ये तो क्लियर हो गया। अब ये छोटा क्यों होता है, नाइट्रोजन का जो परमाणु का आकार छोटा क्यों होता है, तो सीधी बात ये है भाई कि एक दो तीन, तीन कक्षा के तो बड़ा रहेगा, दो कक्षा के तो छोटा रहेगा, ये तो एकदम नॉर्मल कारण हो गया। लेकिन एक्चुअली बहुत एक, एक, एक और अच्छा सा एग्जाम्पल है, देखिए कि इसके बीच में नाभिक है, न्यूक्लियर, और ये जो इलेक्ट्रॉन घूम रही है इसमें कोष में, कक्षा में, ये इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच की जो दूरी है वो कम है, इसलिए क्या करेगा, नाभिक अधिक आकर्षण करेगा, और अधिक आकर्षण करेगा मतलब ये सिकुड़ेगा और परमाणु का आकार क्या होगा, छोटा होगा। इसके नाभिक और बाह्यतम कोश में उपस्थित जो इलेक्ट्रॉन है उनके बीच की दूरी क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा, इसलिए इसका आकार क्या रहेगा, बड़ा रहेगा। अब इसका आकार क्या हो गया, छोटा हो गया, क्लियर हो गया, परमाणु का आकार का छोटा होना। दूसरा कारण है उच्च विद्युत ऋणता।
उच्च ऋण विद्युतता बोलते हैं उसी को, है ना। तो जो नाइट्रोजन है उसकी विद्युत ऋणता अधिक क्यों होती है? देखिए फिर वही सिचुएशन यार, ठीक। देखो ये क्या करेगा, पहला कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ती है, दो तो है, दूसरा कक्षक में पाँच इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ती है, पाँच है। अब ये लेगा तो कितने इलेक्ट्रॉन लेगा, तीन इलेक्ट्रॉन लेगा। कितने इलेक्ट्रॉन लेगा, तीन इलेक्ट्रॉन, मतलब इसकी विद्युत ऋणता क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी, बहुत ज़्यादा की आवश्यकता है इसको ना, ठीक है, माइनस थ्री, क्योंकि दूसरा कक्षक में कितने इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ेगी, आठ की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। चलिए तीसरा लेते हैं बहुबंध बनाने की प्रकृति। अब ये बहुबंध क्या है, है ना, बहुबंध बनाने की प्रकृति क्या है। देखिए आप लोग अधिकतर देखे होंगे नाइट्रोजन क्या बनाता है, एन एच थ्री बनाता है, एन एच फोर बनाता है, मतलब इसके बाह्यतम कोश में कितना इलेक्ट्रॉन है, पाँच इलेक्ट्रॉन। देखो one two three four five, ठीक। तो, तो क्या कर सकता है ये इलेक्ट्रॉन देकर, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन देकर कितना इलेक्ट्रॉन देते हैं, मान जाए तीन इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन देकर क्या बना सकता है ये, ये बना सकता है एन एच थ्री और लोन पेयर यहाँ पर बचेगा। क्लियर है। और यहाँ पर तीन खर्च हो गया ना। अब चार में क्या होता है, एन एच फोर में N H, N H four, मतलब N H four plus, plus ion क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि इसके बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है। क्यों, नाइट्रोजन पाँच बॉन्ड, पाँच इलेक्ट्रॉन था ना, तो चार तो यहाँ खर्च हो गए, जैसे कि तीन यहाँ खर्च हो गए, दो बचा ना यहाँ पर, तो यह ये कितना प्रदर्शित करेगा, ये प्लस टू प्रदर्शित करेगा, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन देगा ये, ठीक है ना, और ये इलेक्ट्रॉन देगा तो प्लस वन प्रदर्शित करेगा। मतलब क्या होता है, बहुबंध बनाने की प्रकृति होती है। क्लियर है। आ गया बहुबंध मतलब ये नाइट्रोजन के साथ कितना, एक दो तीन, तीन हाइड्रोजन इधर जुड़ा है, इसमें एन एच फोर में क्या होगा, चार हाइड्रोजन जुड़ा है, मतलब ये अलग अलग प्रकार से बंध बना सकते हैं। जैसे कि सोडियम है, सोडियम है, उसके बाद क्या है हमारे पास सोडियम और क्लोरीन है। सोडियम क्लोराइड बनाएगा तो केवल एक ही बॉन्ड बनाएगा ना, आयनिक बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखो ये बहुत सारे बॉन्ड बना, बहुबंध बनाने की प्रकृति इसके पास, ठीक है। आगे आता है चौथा, संयोजकता में वृद्धि के लिए डी उपकक्ष का ना होना। डी उपकक्ष का ना होना मतलब देखो, अब आप लोग आप का नियम तो जानते हुए हो, है ना। तो सात इलेक्ट्रॉन है किसका, सॉरी सात परमाणु संख्या है नाइट्रोजन का, तो one S square two S square two P six होता है ना। तो दो तो चार तो इधर हो गया और बचा क्या तीन, है ना। तो आप जानते हो one S square two S square two P six था, उसका थ्री एस स्क्वायर अपने पास, और बहुत ही सारे हमारे पास क्या आएंगे और कक्षक आएंगे। अब उसमें से अब इसके पास तो देखो ये अपने पास केवल सात इलेक्ट्रॉन है, चार तीन चार तीन सात खत्म हो गया, हमारे पास डी कक्षक आया ही नहीं। अगर डी कक्षक आता है तो उत्तेजित अवस्था में आते हैं बहुत सारे तत्व, आप लोग जानते होंगे। उत्तेजित अवस्था में जब आती है तो उसका उपकोष के कारण, उसके उत्तेजित अवस्था होने के कारण वो अन्य के साथ क्या कर सकता है, क्रिया कर सकता है। अब इसमें डी ब्लॉक है ही नहीं, उपकक्षा है ही नहीं, ठीक है ना। तो इसलिए क्या करता है, अपने समूह के अन्य तत्वों से असमानता प्रदर्शित करता है। क्लियर है, ये नाइट्रोजन के असामान्य क्या है, व्यवहार है। चार नंबर का आएगा तो चार नंबर का पॉइंट में लिख देना, ठीक है ना। अब आता है कि कुछ और पॉइंट बता देता हूँ कि गुणों में इसके भिन्नता होती है क्यों। अब देखिए, अब यहाँ पर असामान्य व्यवहार का मुख्य कारण तो ये हो गया। अब थोड़ा गुणों में भिन्नता देते हैं कि क्या होता है, कैसे होता है, किन के साथ वो क्रिया करता है, किन के साथ क्रिया नहीं करता है, है ना। देखिए तो नॉर्मल पॉइंट बताता हूँ मैं कि नाइट्रोजन निष्क्रिय गैस है। अन्य गुणों में भिन्नता मतलब क्या होता है कि जो उनके सदस्य हैं, अन्य सदस्य को उनके साथ ये गुणों में क्या करता है, भिन्नता प्रदर्शित करता है। तो पहला भिन्नता ये है, मैं लिखूंगा नहीं ज़्यादा, है ना, कि ये नाइट्रोजन गैस होता है, सुनिए और लिखिएगा, ठीक है। नाइट्रोजन क्या होता है, गैस होता है, जबकि अन्य सदस्य क्रियाशील ठोस होता है, ठीक है। दूसरा भिन्नता यह है कि नाइट्रोजन एक द्विपरमाणुक है। देखिए आप लोग हमेशा देखेंगे जैसे कि अधिकतर देखना O two, N two, H two association में रहता है ना, ठीक है। अब कभी आप लोग जैसे कुछ ऐसे तत्व है जैसे कि हमारे पास आ, कार्बन, देखो कार्बन कभी सी टू में रहता है क्या, नहीं रहता है, ठीक है ना। मतलब ये क्या है कि नाइट्रोजन हमेशा क्या रहता है, एन टू में रहता है ना। अर्थात ये आता है कि यहाँ नाइट्रोजन अणु, नाइट्रोजन अणु क्या है, द्विपरमाणुक है। क्लियर है, द्विपरमाणुक है। नाइट्रोजन है वो क्या है, द्विपरमाणुक है। नाइट्रोजन अणु द्विपरमाणुक है, जबकि जबकि अन्य तत्व, अन्य तत्व में कौन बचा अपने पास, आर्सेनिक है ना, और बिस्मिथ है, एंटीमनी है, ये सब है। ये सब क्या है, जबकि अन्य तत्व चतुः परमाणुक है, चतुः परमाणुक है, ऐसा रहता है। फास्फोरस देखना पी फोर, ठीक है, आर्सेनिक एफ फोर, ठीक है, एंटीमनी फोर, ये सब, ठीक है ना। दूसरा भिन्नता। तीसरा भिन्नता ये है कि जो नाइट्रोजन है वो जटिल यौगिक नहीं है, जटिल, यहाँ पर लिखना, नाइट्रोजन क्या है, जटिल यौगिक नहीं बनाता है, है ना, सॉरी जटिल यौगिक नहीं है, मत लिखना क्योंकि वो तो तत्व यौगिक नहीं है, तत्व है नाइट्रोजन। ये बना बोलना कि जो नाइट्रोजन है वह जटिल यौगिक नहीं बनाता है, जबकि अन्य तत्व डी कक्षा को उपस्थित होने के कारण, अन्य में डी कक्षा उपस्थित होता है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, परमाणु की संख्या बढ़ती होती है तो डी कक्षा का आएगा ही आएगा, है ना। तो नाइट्रोजन है वहाँ जटिल यौगिक नहीं बनाता है, जबकि अन्य सदस्य डी उपस्थित डी क्लास की उपस्थिति के कारण, डी कक्षा की उपस्थिति के कारण जटिल यौगिक बनाते हैं। क्लियर है, तीन हो गया आपके पास भिन्नता।
चौथा भिन्नता देख लीजिए हमारे पास, ऊपर ले जाते हैं थोड़ा सा, हाँ चलो, तो हमारे पास क्या है चौथा नंबर का पॉइंट, नॉर्मल लिख लेना आप लोग, ठीक है, कि नाइट्रोजन के जो अनेक ऑक्साइड हैं, नाइट्रोजन के क्या है ऑक्साइड, एन ओ टू है, एन ओ है, मोनोम भी बनाता है ये, एन टू ओ थ्री भी बनाता है ये, ठीक है, एन टू ओ फाइव भी बनाता है, है ना, है ना। तो नाइट्रोजन के अनेक ऑक्साइड ज्ञात हैं, जबकि अन्य तत्व है, अन्य तत्व इतने ऑक्साइड नहीं बनाते हैं। ये चार भिन्नता है, ज़्यादा भिन्नता लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। क्लियर है। चलिए आगे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि नाइट्रोजन और सल्फर के विकर्ण संबंध समझाइए। ये विकर्ण संबंध मैं ग्यारहवीं में बता चुका हूँ। देखो वहाँ जब मैं लिखता हूँ समूह, देखिए हमारे पास अट्ठारह वर्ग हैं और सात सात हमारे पास आवर्त हैं, है ना। तो पहला आवर्तन तो हाइड्रोजन वाला आवर्त है, इधर हीलियम, है ना। दूसरा आवर्त में देखें तो लिथियम, बेरिलियम, और इधर दूर में जाएंगे तो बोरान आएगा, लेकिन मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है। आवर्त सारणी आप लोग देखे होंगे, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. Clear है। ये लिथियम और बेरिलियम है वो इस तरफ रहता है और बोरान यहाँ से p-block से शुरू होता है। तो हमारा जो ब्लॉक, कौन सा ब्लॉक चल रहा है, p-block चल रहा है, इधर है p-block, ठीक है। आवर्त सारणी आप तो देखे होंगे, इधर एस ब्लॉक, इधर डी ब्लॉक, इधर p-block. तो हम लोग p-block कहाँ शुरू होगा हमारा, ये बोरान से शुरू होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो पॉइंट है वो नाइट्रोजन परिवार से शुरू है, है ना। अब विकर्ण का मतलब क्या होता है ये आपको समझना। लिथियम के नीचे जाएंगे हम लोग, सोडियम, पोटेशियम, ऐसा। बेरिलियम के नीचे जाएंगे तो मैग्नीशियम, ये सीधा करते हैं, कैल्शियम, ये सब आएगा। बोरान के जस्ट पीछे जाएंगे एल्यूमिनियम, गैलियम, कार्बन के नीचे जाएंगे सिलिकॉन, है ना, इसका कितना है, तीन है ना, इसका चार, ये पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ठीक है, आठ आठ, इसमें आठ आठ जोड़ते जाएंगे, इसका हो जाएगा आपका ग्यारह, तो आप लोग जोड़ देंगे, ठीक है ना। और जिसको पता है इसका परमाणु क्रमांक तो कोई बड़ी बात नहीं है। नाइट्रोजन, इसका तो आप लोग अभी पढ़ रहे हैं, हम लोग जानते हो नाइट्रोजन परिवार, हम लोग ये सब नहीं पढ़े हैं ना अभी, ठीक है। नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, ऑक्सीजन, इसके जस्ट पीछे अपना सल्फर, फ्लोरीन, ये अपने पास आ, कहा जाए अक्रिय गैस के जस्ट सामने क्लोरीन, है ना, ब्रोमीन, ये सॉरी यहाँ पर क्या आएगा, सेलेनियम आएगा, यहाँ पर नाइट्रोजन, फास्फोरस, यही तो हम लोग पढ़ रहे हैं, और यहाँ पर जर्मेनियम, ठीक है। अब इससे हम लोग को मतलब नहीं था सेकंड से, ठीक है ना। यहाँ पर देखो ये जो तत्व है और ये ऐसे तिरछा जाएगा, ठीक है। विकर्ण किसको बोलते हैं, ये कोई आ जाए एक आया था उसका विकर्ण कौन है, ये है ना, तो विकर्ण बोलते हैं। तो देखो ये इस वाले जो लाइन है, इस वाले जो लाइन है, ये आपका क्या है, वर्ग है, है ना। और इधर जैसे जाएंगे तो वो क्या है, आवर्त है, आप लोग जानते हो सात आवर्त है, ठीक है ना। और अट्ठारह वर्ग है हमारे पास। तो ये कितना नंबर का वर्ग है, ये फ्लोरीन है वो सत्रह नंबर का वर्ग है। अट्ठारहवां आपका आ जाता है वो हीलियम वाला लाइन है जिसमें आपको नियॉन मिलेगा, ठीक है, अट्ठारह। तो ये सत्रह का है, सोलह का है, ये पंद्रह है। तो हम लोग समूह पंद्रह के तत्व तो पढ़ रहे हैं ना, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, सॉरी, ये इसका परमाणु संख्या है ना कि इसका वर्ग का संख्या ना, याद रखिए ऊपर में लिखा हुआ है ना। अब देखो एक्चुअली में हम लोग फ्लोरीन की ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि इधर है नहीं, है ना। तो देखो एक्चुअली पहले बात है विकर्ण संबंध। मैं आपको बता दूं कि जब हम लोग एस ब्लॉक पढ़ते थे तो लिथियम मैग्नीशियम के विकर्ण संबंध बताइए, ऐसा पढ़े थे, बेरिलियम एल्यूमिनियम के, ठीक है। अब हम लोग इधर बोरान या silicon, carbon, phosphorus, nitrogen, sulphur, oxygen को ये सब में विकर्ण संबंध होते हैं। विकर्ण संबंध का मतलब क्या होता है, पहले तो विकर्ण संबंध क्या है उसको समझना और विकर्ण संबंध के कारण मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के, ये कौन सा आवर्त है, द्वितीय आवर्त, प्रथम आवर्त में कौन है, हाइड्रोजन हीलियम वाला है, ठीक है ना। तो आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के तत्व, द्वितीय आवर्त के तत्व अगले समूह के, देखिए ये द्वितीय आवर्त के तत्व हमारे लिथियम, ठीक है ना। चलो हम लोग p-block पढ़ रहे हैं तो p-block में चलते हैं, नाइट्रोजन, है ना, ये द्वितीय आवर्तक के तत्व है। तो इसका जो समूह है नाइट्रोजन का जो वर्ग है वो कितना है, वर्ग पंद्रह, ये वर्ग सोलह और ये वर्ग क्या है सत्रह और अट्ठारह भी होता है, ठीक है ना, आखिरी गैसों का। तो इस आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के तत्व, चलो ये द्वितीय आवर्त के तत्व है नाइट्रोजन ऑक्सीजन, चलो ठीक है, मैं नाइट्रोजन में उदाहरण दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के तत्व अगले समूह के, मतलब ये वाला समूह पंद्रह है और इसके अगले समूह कौन है, सोलह है। ध्यान समझना बात को कि आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के तत्व, द्वितीय आवर्त के तत्व अगले समूह के, इसके जस्ट आगे कौन है, ये है अगले समूह, ठीक है। अगले समूह के तृतीय आवर्त, देखो ये द्वितीय आवर्त है और ये जस्ट नीचे कौन सा आवर्त है, तृतीय आवर्त। ये कौन सा आवर्त है, द्वितीय आवर्त है, ये जस्ट नीचे क्या है, तृतीय आवर्त है। तो यहाँ होता क्या है कि आवर्त सारणी के द्वितीय आवर्त के तत्व, द्वितीय आवर्त के तत्व अगले समूह के, इसके जस्ट बाद अगले समूह के तृतीय आवर्त, इसके तृतीय आवर्त ये है, ठीक है, ये वाला तृतीय आवर्त है। नाइट्रोजन के बारे में बात करें तो इसके लिए तृतीय आवर्त है, ठीक है ना। और आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के तत्व अगले समूह के, इसके अगले समूह ये है, अगले समूह के तृतीय आवर्त के तत्व के साथ अनेक समानताएं प्रकट करता है। इस प्रदर्शन को विकर्ण संबंध कहते हैं। देखो ऑक्सीजन के बारे में बात करेंगे तो ऑक्सीजन है वो आपका द्वितीय आवर्त हो गया, और द्वितीय आवर्त के जस्ट सामने वाला एक और क्या है समूह है, उसका ये हो गया तृतीय आवर्त हो गया, तो इसके गुण इससे मिलेगा, क्लियर है, इसकी गुण इससे मिलेगा, उसी तरह इसका गुण इससे मिलेगा, लिथियम का गुण मैग्नीशियम मिलेगा, यही आवर्त संबंध है, ठीक है ना, सॉरी विकर्ण संबंध है। तो आवर्त सारणी में द्वितीय आवर्त के तत्व अगले समूह के तृतीय आवर्त के तत्व के साथ अनेक समानता प्रकट करता है। इस प्रदर्शन को विकर्ण संबंध कहते हैं। इसका मुख्य कारण विद्युत ऋणात्मकता में लगभग समानता का होना है, है ना। मतलब विद्युत ऋणात्मकता क्या है, एक कमा जाए माइनस वन है तो एक का क्या है माइनस टू है, ठीक है ना, जैसे कि इसका माइनस टू है, इसका माइनस वन है, मतलब एक एक दो का फर्क होगा। अब देखो इधर नीचे जाएंगे तो कई जने का क्या होगा माइनस फोर मान लो जाए तो एक और फोर में क्या समानता होगी, नहीं होगी ना, तो लगभग लगभग जो बराबर रहेगा ना, एक दो का जो फर्क है ना उसमें क्या होती है समानता होती है, इसको हम लोग बोलते हैं विकर्ण संबंध। अब इसके विकर्ण संबंध के विकर्ण संबंध तो समझ आ गया। अब विकर्ण संबंध में कुछ गुणों में समानता होती है, ठीक है ना, यह कह सकते हैं कि विकर्ण संबंध के कारण क्या है, है ना। तो पहला कारण देख लीजिए, मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा कि नाइट्रोजन और सल्फर के कई गुण सामान्य हैं। जैसे क्योंकि हम लोग क्या है कि इसका संबंध पढ़ रहे हैं। देखिए आपको बता दूं कि अगर विकर्ण संबंध क्या है समझाएंगे तो इतना समझा दोगे, समझा दोगे, ठीक है, लेकिन हम लोग पर क्या पढ़ रहे हैं, नाइट्रोजन और सल्फर के विकर्ण संबंध समझाइए, ठीक है ना। तो पहले विकर्ण संबंध का परिभाषा दिया, अब नाइट्रोजन और सल्फर के विकर्ण संबंध के क्या है कारण, क्या क्या कारण है।
या नाइट्रोजन और सल्फर के गुणों में समानता के कारण, या तो बोल सकते हैं नाइट्रोजन और सल्फर के आ, किन कारण, नाइट्रोजन और सल्फर किन कारणों से विकर्ण संबंध प्रदर्शित करता है। तो देखो पहला कारण कि दोनों दोनों H2 के साथ संयोग करके, दोनों मतलब नाइट्रोजन और सल्फर, यहाँ पर लिख दोगे आप नाइट्रोजन और सल्फर H2 के साथ संयोग करके स्थायी सहसंयोजक हाइड्राइड बनाते हैं। स्थायी ना, जैसे कि ये क्या बनाता है, नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन के साथ मिलकर NH3 बनाता है, ठीक है, और सल्फर के साथ ये सल्फाइड बनाता है, बनाता है ना, मतलब ये क्या करता है, दोनों जने हाइड्रोजन के साथ मिलकर एक स्थायी सहसंयोजक हाइड्राइड बनाते हैं। अब ये भी यही बनाता है, ये भी यही बनाता है, तो गुण में समानता हुई कि नहीं हुई ना। दूसरा देखिए, दोनों प्रबल ऑक्सी अम्ल का उनके लवण बनाते हैं, दोनों प्रबल ऑक्सी अम्ल व उनके लवण बनाते हैं। आप लोग देखेंगे हाइड्रोजन, देखें जैसे कि हमारे पास एच एन ओ थ्री, ठीक है, ये नाइट्रोजन है, ठीक है, ये नाइट्रोजन है, वो क्या बना रहा है, अम्ल बना रहा है। क्लियर है, क्या बना रहा है, अम्ल। एकदम सिंपल सोचो, ज़्यादा मत सोचो, दिमाग मत लगाओ, अम्ल बना रहा है। और मेरे पास सल्फर है, चलो देखो H two S O four, यहाँ पर है सल्फर, ये भी क्या बना रहा है, अम्ल बना रहा है। अब ये ऑक्सी अम्ल वगैरह क्या है, लवण क्या है, इसके बारे में आप लोग अभी मत सोचिए, केवल ये समझिए कि ये भी अम्ल बना रहे हैं, ये भी अम्ल बना रहे हैं, तो गुणों में समानता तो होगी ना, है कि नहीं। चलिए तीसरा पॉइंट में लिख लेते हैं कि, कि दोनों प्रबल विद्युत ऋणात्मक हैं। यहाँ पर कारण है ना, ये कारण, ठीक है, यह लिख सकते हैं नाइट्रोजन और सल्फर के कई गुण समान होने के कारण दोनों प्रबल विद्युत ऋणात्मक हैं। ये विद्युत ऋणात्मक क्या है, नौवीं दसवीं पढ़े होंगे, ठीक है। चौथा, दोनों के जो ऑक्साइड हैं अम्लीय होते हैं, ये तो मैं शुरू में बताते हैं, यहाँ पर बता दिया, अम्लीय होते हैं जो कि जल के साथ संयोग करके प्रबल अम्ल बनाते हैं, वही मतलब है। तो चार में तो काफ़ी हो गया होगा, और एक आध में दे देता हूँ और फेंकने वाला है ना, नॉर्मल क्या बोला जाए कि नाइट्रोजन गैस है, सल्फर, ये भी क्या है, दोनों क्या है, अधातु है, अधातु तत्व है। क्लियर। तो इस तरह से क्या हो गया, नाइट्रोजन और सल्फर के विकर्ण संबंध। विकर्ण संबंध के कारण समझाइए, ऐसे बताएंगे तो इसको बता दीजिएगा।
I, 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 I,